पापा, आप तुरंत पुलिस लेकर काली पहाड़ी पहुँच जाइए। अभी मैं आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दे सकता। आप बस आ जाइए। आपके सारे सवालों के जवाब, सारे सवालों के जवाब वहीं मिल जाएँगे। Please quick. क्या हुआ भैया? आगे ट्रैफ़िक जाम क्यों है? अरे, का बताए भैया, आगे कोनो कंटेनर पलट गया है। दो ही घंटे से यहाँ फंसे हुए हैं। ध्रुव को पहुँचने में देर होने वाली थी और किसी की देरी, किसी की जान लिए जा रही थी। तुम इस बार भी नहीं आए निखिल, हर बार की तरह इस बार भी मायूस कर दोगे। ओह, सिर्फ़ पाँच मिनट बचे हैं। इस बार मैं अदिति को नाराज़ होने का मौका नहीं दूँगा। रुक जाओ निखिल, तुम्हें अदिति से नहीं मिलना चाहिए। ध्रुव, तुम यहाँ? अब मैंने क्या कर दिया? अदिति से क्यों नहीं मिल सकता मैं? यह सब तुम्हें फंसाने का ट्रैप है निखिल। बटालियन बयासी किसी भी समय वहाँ पहुँचती होगी। बस तुम्हें कुछ देर यहाँ रुकना होगा, जब तक पुलिस फोर्स भी यहाँ आ नहीं जाती। मैं नहीं चाहता बटालियन बयासी तुम्हें गिरफ़्तार कर ले जाए। मैं सच्चाई जानना चाहता हूँ, जो तुम मुझे बताओगे। क्यों लगी है बटालियन बयासी तुम्हारे पीछे? सिर्फ़ तुम्हारा आतंकवादी होना कारण नहीं है, कारण कुछ और भी है। मुझे अब किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है ध्रुव, ना ही बटालियन बयासी से, ना पुलिस से और ना तुमसे। मैं अदिति से मिलने के बाद सरेंडर करने वाला हूँ। तुम्हारे फैसले का स्वागत है निखिल, पर अभी मैं तुम्हें अदिति से मिलने नहीं दे सकता। मैं तुमसे बहस नहीं करना चाहता ध्रुव। अदिति मेरा इंतज़ार कर रही है। आज भी अगर लेट हो गया तो फिर कभी ना मिल पाऊँगा। मिलने मिलाने का समय खत्म बच्चों। अब समय है खातिरदारी का, जो हम तुम्हारी करेंगे। तुम दोनों गिरफ़्तार किए जाते हो। तुम बचने और भागने में अपनी एनर्जी खर्च करने की मत सोचना। तुम्हारी जरा सी हलचल तुम्हारे शरीरों को रोशनदान बनाने के लिए काफ़ी होगी। लो, तुम क्या कम थे जो बिन बुलाए मेहमान और धमक गए। लगता है अदिति को आज फिर मायूस होना पड़ेगा। नहीं, ऐसा कोई होने देना मैं अफोर्ड नहीं कर सकता। मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है ध्रुव। तैयार हो? बिल्कुल, पर सबसे पहले इनके हाथ से ये खिलौने छुड़ाने होंगे। वो काम तुम मुझ पर छोड़ दो। प्यारे तो पिट गए, अब वज़ीर की बारी है। ये तो बड़ी जल्दी हार गए, बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। कैसे कमांडो भर्ती किए हैं बटालियन बयासी में? इन्हें तो कमांडो फोर्स से ट्रेनिंग लेनी चाहिए। पर निखिल, मदद के लिए शुक्रिया ध्रुव, पर प्लीज़ एक फेवर कर दो मुझे। अदिति से मिलना है, मुझे रोकना मत। पर निखिल, मैं जानता हूँ ध्रुव, तुम मेरी भलाई चाहते हो, पर चिंता ना करो, चूहे बिल्ली का खेल मैं महीनों से खेल रहा हूँ। अभी तक बिल्ली सफल नहीं हो पाई, आगे भी नहीं होगी। Trust me.
उफ निखिल, तुम आज भी नहीं आए। निखिल, क्यों करते हो ऐसा? क्यों रुलाते हो? अब रुकना बेकार है, मुझे चलना चाहिए। हाय अदिति। निखिल, ओ निखिल, तुम आ गए। हाँ, इस बार समय पर। तुम्हें पता है कब से वेट कर रही हूँ। मुझे लगा तुम आज भी नहीं आओगे। आज तो आना ही था अदिति। निखिल, मैं शांत। आज तुम कुछ नहीं कहोगी, मैं कहूँगा और तुम सुनोगी। तुम कहती हो ना मैं बदल गया हूँ, वो निखिल कहीं खो गया है। हाँ, तुम चाहती हो कि तुम्हारा निखिल वही पुराना निखिल वापस आ जाए, तो लो मैं आ गया तुम्हारे पास, तुम्हारा वही पुराना निखिल। निखिल? हाँ अदिति, मैंने जीनियस को मार दिया है। मैंने सरेंडर करने का फैसला कर लिया है। क्या सच? ओह निखिल, क्या वाकई में तुम? हाँ बाबा सच। मैंने तुम्हें यही बताने के लिए यहाँ बुलाया था, पर तुम्हें यहाँ बुलाने का मुख्य कारण कुछ और भी है। वह ये कि मैं तुम्हारे मधुर वार्तालाप के क्षण यही खत्म होते हैं निखिल। तुम्हें चारों तरफ से घेर लिया गया है, तुम बचकर भाग नहीं सकते। सरेंडर कर दो। हम दस तक गिनेंगे, उसके बाद अपने अंजाम के तुम खुद जिम्मेदार होंगे। निखिल, तुम जाओ, वरना ये लोग तुम्हें। अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई अदिति। दस, नौ, ये फूल तुम्हारे लिए, अपनी उस हर गलती के लिए जिससे तुम्हें दुख पहुंचा। यह पागलपन है निखिल, तुम चले जाओ, सरेंडर कर दो। आठ, जानता हूं तुम्हें कई बार दुख पहुंचाया है, पर पूरी दुनिया में तुम ही तो एक दोस्त हो मेरी। निखिल प्लीज, ये आत्महत्या है, तुम जाओ, वो लोग तुम्हें शूट कर देंगे। सात, छह, बचपन में जब भी लेट होता था तुम गुस्से में मुझसे कहा करती थी, मैं तुम्हारे घर नहीं आऊंगी कभी। उस समय तो नहीं सोचा कि तुमसे कभी कुछ कहूंगा ऐसा। निखिल, तुम सुन क्यों नहीं रहे? मान जाओ निखिल। पांच, चार, आज मैं पूछता हूं, क्या तुम मेरे साथ रहोगी? मेरे घर आओगी हमेशा हमेशा के लिए? Nikhil please, please Nikhil, please please please. I love you Aditi. दो, I love you too Nikhil, I love you too. एक, फायर, जिंग जिंग जिंग, वू, नो नो। मैं तुझसे कभी बात नहीं करूंगी निखिल, तू गंदा है, तू हमेशा लेट आता है। सॉरी अदिति, माफ कर दे, आगे से लेट नहीं करूंगा। चल तुझे आइसक्रीम खिलाता हूँ। देख निखिल, मैंने कितना अच्छा घर बनाया है। हाँ हाँ, अच्छा, इसमें रहेगा कौन? तू और मैं। मेरी नोटबुक के पन्ने किसने फाड़े? अदिति, तू फिर मेरी नोटबुक के पन्ने खा गई।
निखिल! पागल हो गई हो अदिति, ये क्या करने जा रही थी? वो मेरा निखिल, वहाँ नीचे ध्रुव, मार डाला मेरे निखिल को इन लोगों ने। वो मार डाला, वो तो सरेंडर करने वाला था ध्रुव, फिर भी नहीं जीना मुझे भी, मर जाने दो, मुझे मेरे निखिल के पास जाने दो। पागल मत बनो अदिति, तुम्हारी जान देने से निखिल वापस नहीं आ जाएगा। हिम्मत से काम लो, ये लोग निखिल का खून करके बच नहीं पाएँगे। ये लोग बहुत ताकतवर है ध्रुव, मेरा निखिल बहुत हिम्मत वाला था, इन्होंने उसे भी तोड़ दिया। क्या हुआ है यहाँ? निखिल कहाँ है ध्रुव? निखिल मारा गया पापा। व्हाट? मारा गया? कैसे? इन लोगों ने उसे मार दिया, हजारों गोलियाँ चलाई हैं। बकवास, निखिल से सरेंडर करने को कहा गया था, मगर सरेंडर करने की जगह उसने हमारे जवानों पर हमला कर दिया। बचाव में हमें गोलियाँ चलानी पड़ी। ये झूठ बोल रहा है पापा। ओह हाँ, एक बात बताना भूल गया, ध्रुव ने भी निखिल की मदद की, इसने भी हमारे जवानों पर हाथ उठाया। अब मजबूरन हमें इसे भी गिरफ्तार करना पड़ेगा। मैं समझ गया राघवन, तुम मुझे जेल भेजकर पीछे से अपना मकसद पूरा करना चाहते हो, पर ऐसा हो नहीं पाएगा। आजकल के बच्चे पता नहीं क्यों जिद्दी होते जा रहे हैं, पर जिद्दी बच्चों को रास्ते पर लाना हमें आता है। शुक्ला, अरेस्ट ध्रुव। आखिर राघवन अपनी चाल में कामयाब होने जा रहा है। पहले निखिल और अब मेरे भी गिरफ्तार होने के बाद राघवन को रोकने वाला कोई भी नहीं होगा। नहीं, अभी नहीं, सच्चाई सभी के सामने आने तक कैद नहीं होना मुझे, भागना होगा। रोको उसे, स्टॉप फायरिंग, ताड़ ताड़ ताड़। तुमने बिना परमिशन ध्रुव पर गोलियाँ कैसे चलाई? हमारे पास उसका अरेस्ट वारंट है। अरेस्ट वारंट है, शूट एट साइट के ऑर्डर्स नहीं। गोलियाँ चलानी भी तो थी तो पैरों पर। हमें किस तरह काम करना है ये हम बखूबी जानते हैं। वैसे भी गोलियाँ पैरों पर ही चलाई गई थी। नाउ प्लीज एक्सक्यूज मी, मुझे कुछ और काम भी निपटाने हैं। तब तक आप ध्रुव को पकड़िए। अंततः सब सही हो गया, जंग खत्म, और जो हमें चाहिए था वो भी हमें मिल ही गया। सब सही नहीं हुआ है सर। क्या मतलब? बम ट्रेस नहीं हो पा रहा। इसका मतलब ट्रिगर अभी भी काम कर रहा है, और ट्रिगर काम कर रहा है इसका सीधा सा मतलब है कि या तो निखिल जिंदा है या फिर उसने ट्रिगर किसी और को दे दिया है। बकवास, निखिल जिंदा हो ही नहीं सकता। बुरी तरह गोलियों से छलनी हुआ था वो। खाई में गिरकर उसका बचना वैसे भी मुमकिन नहीं। मतलब ट्रिगर किसी और के पास है। कौन हो सकता है? वो ट्रिगर किसी ऐसे बंदे को देगा जिस पर निखिल को पूरा भरोसा हो कि उसके पास वो सुरक्षित रहेगा। राजनगर में ऐसा कौन है जिस पर Nikhil? Oh no, super commando Dhruv.
मैं अपनी चौदह साल की मेहनत यूँ ही बेकार नहीं जाने दे सकता, वो भी दो बच्चों के कारण। एक जीनियस को खत्म किया तो दूसरा जीनियस राह में रोड़ा बनकर खड़ा हो गया। क्या हमेशा कोई जीनियस चुनौती देता रहेगा मुझे? नहीं, ऐसे नहीं। कोई भी जीनियस राघवन का काम यूँ खराब नहीं कर सकता। इसका भी वही हाल होगा जो निखिल का हुआ। अटेंशन ऑल यूनिट्स, सभी इलाकों की नाकेबंदी कर दी जाए। ध्रुव को ध्रुव को हर हाल में गिरफ़्तार किया जाए। अटेंशन बटालियन बयासी, ध्रुव के लिए शूट एट साइट के ऑर्डर्स हैं। मुझे ध्रुव चाहिए, ज़िंदा या मुर्दा। I want him dead और अलाइव। कर्मशय। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक्स की कहानी जारी है अगले भाग में भी। मिलते हैं इसी कॉमिक्स के अगले भाग डेड और अलाइव में या किसी अन्य कॉमिक्स में। और हाँ दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको आने वाली कॉमिक्स की अपडेट समय पर मिल सके। धन्यवाद। राजनगर पुलिस और देश की मिलिट्री Super Commando Dhruv को ढूंढ रही है। डेड और alive will be uploaded soon on our channel. धन्यवाद।